Hello viewers, welcome to Rihana's recipes. आज हम बनाएंगे चिकन चीज़ सैंडविच। ये बहुत ही मज़े की बनती है और आसानी से बना सकते हैं। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। आप भी परफेक्ट से रेसिपी बनाने के लिए वीडियो को एंड तक देखिए ताकि बिना डाउट के आप भी बना सके। रेसिपी देखने के बाद अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को अब तक आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सके।
Sandwich बनाने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है देखेंगे। यहाँ पे मैं छः ब्रेड स्लाइस ले ली हूँ, 200 ग्राम बोनलेस चिकन। चिकन को इसी तरह छोटे छोटे पीस कर लीजिए तो जल्दी बन जाएगा। चिकन को अच्छे से क्लीन करके छन्नी में डाल के एक्स्ट्रा वाटर निकाल लीजिए। एक मीडियम साइज बारीक कटी हुई प्याज, दो टेबलस्पून कटा हुआ कैप्सिकम, दो से तीन टेबलस्पून कटा हुआ कैरेट, आधा कप कटा हुआ कैबेज, दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, तीखे के हिसाब से हरी मिर्च कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। दो टीस्पून ऑयल, एक टेबलस्पून बटर, स्वाद अनुसार नमक, एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, एक teaspoon chilli flakes, chilli flakes देख के डाल लीजिए तीखे के हिसाब से, आधा नींबू, थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता, दो से तीन teaspoon tomato ketchup, half cup mozzarella cheese. अब प्रोसेस देखेंगे। फर्स्ट एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे, पैन गरम होने देंगे। पैन गरम होने के बाद इसमें दो टीस्पून जितना ऑयल ऐड कर लेंगे। ये ऑयल गरम होने के बाद इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लेंगे। अदरक लहसुन पेस्ट को चलाते हुए अच्छे से कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। अभी हो गया है फ्राई। अब इसमें ऐड कर देंगे चिकन। चिकन को अच्छे से फ्राई कर लेंगे, थोड़ा सा नमक डाल के। मैं यहाँ पे चिकन के छोटे छोटे पीस करके डाल रही हूँ, आप चाहे तो कीमा से भी बना सकते हैं रेसिपी को। अब ऐड कर लेंगे नमक स्वाद अनुसार, डाल के अच्छे से फ्राई कर लेंगे चिकन को। थोड़ी देर बाद ये चिकन से पानी निकलेगा। ये पानी पूरा दोबारा से चिकन में ऑब्जर्व होने तक हम फ्राई कर लेंगे। देखो इसी तरह चिकन के पीस भी छोटे हो जाएंगे। अब ऐड कर लेंगे इसमें आधा कप जितना पानी। पानी डाल के एक बार मिक्स करके ढक के चिकन को अच्छा से पकने तक मीडियम या हाई फ्लेम पे रख के पका लीजिए। बस ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा ये चिकन पकने में, बस दस मिनट में ही पक जाएगा, क्योंकि फ्राई भी करे हुए ही पीसेस भी छोटे हैं इसलिए जल्दी ही पक जाएगा। ये चिकन तो अच्छा सा पक गया है। आपका चिकन नहीं पका हो तो और थोड़ा पानी डाल के चिकन को पकने तक पका लीजिए। अब ऐड कर देंगे इसमें ये सारे वेजिटेबल्स। यहाँ पे मैं पूरे कैबेज, कैप्सिकम, कैरेट डाल रही हूँ। आप चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं, सिर्फ ऑनियन से भी बना सकते हैं। ये सब्जी को एक दो मिनट तक चलाते हुए पका लेंगे। बस कच्ची स्मेल जाने तक ही जल्दी ही पक जाएंगे, ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। दो मिनट पकाने के बाद अब इसमें ऐड कर देंगे कटी हुई धनिया पत्ता।
मैं इसमें हरी मिर्च ज़्यादा नहीं डाली हूँ, आप चाहे तो डाल सकते हैं, बच्चों के लिए मैं थोड़ा कम ही तीखा डाल रही हूँ। आप तीखा ज़्यादा पसंद करेंगे तो थोड़ा एक्स्ट्रा डाल लीजिए। अब ऐड कर देंगे लेमन जूस, नींबू का जूस ऐड करके मिक्स करके अब गैस को ऑफ कर लेंगे। स्टफिंग रेडी हो गया है। अब अगला प्रोसेस देखेंगे। एक ब्रेड स्लाइस लेके उसको थोड़ा सा बटर को मेल्ट करके इसी तरह अप्लाई कर देंगे एक साइड। पूरे ब्रेड स्लाइस को भी इसी तरह एक साइड ही अप्लाई कर देंगे बटर को। अब स्टफिंग कर लेंगे। इसके लिए एक ब्रेड स्लाइस ले लेंगे, जो बटर अप्लाई करके रखे हुए बटर अप्लाई करके रखे हुए हिस्से को नीचे साइड रख लीजिए और ये एक साइड हम एक टमाटो केचप ऐड कर लेंगे। अब ज़्यादा खाएंगे तो बच्चे थोड़ा एक्स्ट्रा ही ले लीजिए। अब ये स्टफिंग रख देंगे। स्टफिंग भी कम ज़्यादा करके रख सकते हैं, आप ज़्यादा पसंद करेंगे तो स्टफिंग थोड़ा ज़्यादा ले लीजिए, कम खाएंगे तो थोड़ा कम ले लीजिए। अब मोज़रेला चीज़ ऐड कर लेंगे। चीज़ की क्वांटिटी भी आपके हिसाब से रख लीजिए। अब जो बटर लगा के रखे हुए हिस्से को ये ब्रेड के ऊपर साइड रख देंगे। अब नेक्स्ट फ्राई कर लेंगे। एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। अब पैन में जो बना के रखे हुए सैंडविच को रख देंगे। लो मीडियम फ्लेम पे रख के सैंडविच को अच्छा सा सेक लेंगे। एक प्लेट लेके हल्का सा प्रेस करते हुए सेकी सेकेंगे तो ये अच्छा सा क्रिस्प हो जाएगा नीचे से। अब चेक कर लेंगे एक से दो मिनट के बाद नीचे से क्रिस्प हो जाएगा तो दूसरे साइड पलट के दूसरे साइड भी सेक देंगे। अच्छा सा क्रिस्प हो गया है ये। अब ये दूसरे साइड पलट दूंगी मैं। देख सकते हैं अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। दोबारा से प्लेट को रख के हल्का सा प्रेस करते हुए इन और दूसरे साइड भी क्रिस्प होने तक पकाएंगे। अभी दूसरे साइड भी अच्छा सा क्रिस्प हो गया है। मैं प्लेट में निकाल दूंगी। इसी तरह पूरे सैंडविच को हम पकाएंगे।
ये पूरे सैंडविच में सेक दी हूँ। अब एक कट कर लेंगे। आप मन चाहे शेप में आप कट कर सकते हैं सैंडविचेस को। मैं इसी तरह कट कर लूँगी। बनके तैयार हो गई ही tasty yummy chicken cheese sandwich. आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए, बनाना बहुत आसान है, कम समय में भी बना सकते हैं। बच्चों को, बड़ों को, सबको बेहद पसंद आएंगी। कैसी लगी फ्रेंड्स फिर आज की रेसिपी? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, कैसी लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.